Guys, अगर मैं आपको ये बताऊं कि एक्सेसिव शॉपिंग और बहुत सारे चीज़ें बाय करना एक हॉबी नहीं बल्कि एक मेंटल डिसऑर्डर है, तो आपका रिएक्शन कैसा होगा? तो आज हम बात करते हैं compulsive buying disorder का, CBD, compulsive buying disorder. और मैं आपको बताता हूँ कि इस डिसऑर्डर में क्या होता है और कब हम कह सकते हैं कि किसी को compulsive buying disorder है, ना कि नॉर्मल शॉपिंग एक हॉबी की तरह है। उससे पहले डिस्क्लेमर, मेरे को compulsive buying disorder का कुछ कुछ सिम्टम्स है, बट मेरे को एक्चुअल में compulsive buying disorder नहीं है। और मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि compulsive buying disorder actually में क्या होता है। और बेसिकली मैं आपको ये बताऊंगा कि कब हम पहचान सकते हैं compulsive buying disorder के सिम्टम्स को और सिम्टम्स किस टाइप के दिखते हैं। गाइस देखो, मैक्सिमम ये डिसऑर्डर मैक्सिमम औरतों में पाया जाता है, मतलब वुमेन पे, और वुमेन पे सबसे ज़्यादा ये डिसऑर्डर पाया जाता है। 80% वुमेन को होते हैं और 20% मेल पे पाए जाते हैं। तो देखो, शॉपिंग करना औरतों का काम है। बहुत सारे औरतें शॉपिंग से ऑब्सेस्ड होते हैं। जैसे कि आप बहुत सारे कपड़े खरीद लेना और पहनने के लिए कुछ भी ना होना, मतलब कि बहुत सारे शॉपिंग करने के बाद भी उनका मन अभी भी सेटिस्फाइड नहीं है और वो और शॉपिंग करना चाहते हैं, जो कि एक compulsive buying disorder का सिम्टम होता है। बट सिर्फ और सिर्फ बार बार शॉपिंग करना ही compulsive buying disorder का सिम्टम नहीं होता। बहुत सारे लोगों का हॉबी होता है शॉपिंग करना, बट उनको सेटिस्फिकेशन मिलती है या फिर वो सामान कलेक्ट करना उनको पसंद होता है, उनको कहीं ना कहीं सेटिस्फिकेशन मिलता है। बट जिनको compulsive buying disorder होता है उनको बाय करने के बाद भी, परचेस करने के बाद भी सेटिस्फिकेशन नहीं मिलता। मतलब एक चीज़ खरीदने के बाद वो निकल पड़ते हैं दूसरी चीज़ को खरीदने के लिए और सोचते हैं कि हर टाइम उनको ऐसा फील होता है कि अब उनको सेटिस्फिकेशन मिलेगा, बट ये सर्कल कभी ख़त्म नहीं होता और उनको और भी खरीदने का मन करता है। कंपल्सिव बाइंग का मैं एक आपको सिम्टम का एग्जांपल देता हूँ। देखो, ये है फ़ोन का स्टैंड, मोबाइल का माउंट ट्राइपॉड के लिए। इसको मैं पहले यूज़ करता था अपने फ़ोन पे इस तरह अटैच करके, एक मिनट, इस तरह अटैच करके, और ये जाता था ट्राइपॉड में और इससे मैं अपने फ़ोन पे कंटेंट रिकॉर्ड करता था।
तो ये काम चलता था इससे। और फिर मैं उस टाइम लैवेलियर माइक यूज़ करता था। फिर बाद में मैं जब ऐसा माइक्रोफोन लिया बोया बाय MM1, तो मैं इन्वेस्ट किया थोड़े ज़्यादा बेहतर माउंट पे, जिसमें हॉर्स माउंट हो। एंड मैं इसको मैं ख़रीदा था 150 रुपये पे, जो कि बहुत अच्छे से फ़ोन पे अटैच हो जाता था। और इस तरह का बन जाता था फ़ोन अपने रिकॉर्ड करने के लिए। ठीक है गाइस, मगर मेरे को इससे सेटिस्फिकेशन नहीं मिला, और क्योंकि ये माउंट जो है ये कैमरा को फ्रंट कैमरा के एंगल बहुत ज़्यादा साइडवेज हो जाता था। तो मेरे को मन किया कि मैं किसी पतले से माउंट को ख़रीदूं, और मैंने ख़रीदा यूलांजी का ये वाला पतला, यूलांजी का ये वाला माउंट, जो कि बहुत ज़्यादा साइडवेज नहीं होता, बहुत कम, मतलब ऑलमोस्ट मिड पॉइंट पे इसका माउंट आ जाता है। और इस पे यू इस तरह से ये वाला माउंट, ये बोया बाय M1 लग जाता है। बट गाइस, मैं आपको अब इन चीज़ों के प्राइस डिफरेंस में बताता हूँ। ये मुझे मिला था 50 रुपये पे, ये मुझे पड़ा था 150 रुपये पे, और ये यूलांजी का ये पड़ा था 500 रुपये में। एंड गेस what, मैंने एक भी वीडियो अपना कोई भी कंटेंट फ़ोन पे रिकॉर्ड नहीं किया है। मैं कैमरा पे स्विच किया, कैमरा पे अपग्रेड किया एंड मैं 45,000 रुपया इन्वेस्ट करके एक कैमरा लिया एंड उसमें अपने कंटेंट बनाने लगा। तो बेसिकली 50, 150, 500, मतलब 700 रुपये बर्बाद हो गए। I feel bad about it because मैंने इन चीज़ों पे पैसे इन्वेस्ट किए जो कि बर्बाद हो गए। बट जब आप स्पेंड ना करो तो आपको डिप्रेस फील होता है और आप बहुत ज़्यादा एंग्शियस भी फील हैं, एंग्जियस भी फील करते हैं, because आपका कंपल्सन जो है वो बढ़ते जाता है और आपका मन करता ही है कि आप कहीं ना कहीं अपने पैसों को इन्वेस्ट करें, मतलब पैसों को स्पेंड करें। बिना स्पेंड करे आप ठीक से रह नहीं पाएंगे। तो ये भी एक सिम्टम है compulsive buying disorder का। अब देखो गाइस, कंपल्सिव बाइंग के लिए मेरे पास एक एग्जांपल के लिए और है। देखो दो एयर ब्लोवर्स, ये पता नहीं मैं किस लिए लाया, ये बेसिकली कैमरा के लेंस साफ करने का काम करते हैं। ये मेरे पास दो पड़े हुए हैं जो मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ। ये चीज़, ये अक्सर मैं ट्राइपॉड का बॉटम पार्ट है, ठीक है, बॉटम स्टैंड है। ये मुझे पड़ा था 500 रुपये में, जो कि मैं बेकार में ले लिया और मेरा काम ही नहीं आया। फिर देखो लाइटर्स, 1 2 3 4, ये हमेशा मेरे इस कबर्ड पे पड़े रहते हैं, इस कबर्ड पे पड़े रहते हैं और मैं इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करता। और फिर देखो ये है डिओस्टिक, सिंटॉल डिओस्टिक, जो कि मैं लगाता हूँ, और ये मेरे पास 3 दो पड़े हुए हैं जो कि इवेंचुअली ज़्यादा यूज़ नहीं होंगे और एक्सपायर्ड हो जाएंगे। तो बेसिकली compulsive buying disorder का ये सब एक सिम्टम है कि आपके हाउस होल्ड में इतने सारे सामान पड़े होंगे जो कि आपके प्रॉपरली आप यूज़ भी नहीं कर पाएंगे।
Compulsive buying disorder basically एक मूड डिसऑर्डर होता है और एंजाइटी डिसऑर्डर होता है। ये मूड डिसऑर्डर भी हो सकता है, एंजाइटी डिसऑर्डर भी हो सकता है। तो बेसिकली जिन लोगों को बाइपोलर डिसऑर्डर होता है, मतलब एक्सट्रीम हाई और एक्सट्रीम लो, उन लोगों पे ये एक साइड सिम्टम पाया जाता है। और जिन लोगों को obsessive compulsive disorder जैसे एंजाइटी डिसऑर्डर्स होते हैं, उनको कहीं ना कहीं ऑब्सेशन होता है कंपल्सिव बाइंग का, मतलब खरीदारी करने का ऑब्सेशन होता है, which leads to compulsive buying disorder. Compulsive buying disorder के साथ साथ अलग मेंटल कंडीशन भी हो सकते हैं, जैसे कि depression, anxiety disorder, bipolar disorder, personality disorder, eating disorder, इस किस्म के अलग अलग mental health प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, जिनका इलाज करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है फंक्शनल लाइफ जीने के लिए। तो गाइज़, अगर आपके अंदर में ऐसा कोई डिसऑर्डर, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम आपके अंदर पाया जाता है कि आप बहुत ज़्यादा शॉपिंग करते हो, एग्जैक्ट शॉपिंग करते हो और आपका शॉपिंग करने के बाद भी मूड आपको सेटिस्फिकेशन नहीं मिलता और आपके बहुत ज़्यादा पैसे वेस्ट हो जाते हैं, सो गाइस आपको कंसीडर करना चाहिए किसी साइकेट्रिस्ट से मिलने का, because इसका इलाज बस एक साइकेट्रिस्ट ही कर सकता है, जो कि आपको अलग अलग थेरेपी देगा, बिहेवियर थेरेपी, साइकोथेरेपी और भी अलग अलग किस्म के थेरेपी भी, पल्स कंट्रोल
ऐसे ट्रीटमेंट देके आपके इस डिसऑर्डर को बहुत इम्प्रूव कर सकता है। तो गाइस आज के बस इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I will see you in another video. Until then, bye bye.